Hey guys welcome back to my channel once again तीन सालों बाद मैं आप लोगों के सामने आ रहा हूँ अगेन नए वीडियो के साथ। आप लोगों ने जो प्यार दिया मुझे इस वीडियो का, उसके लिए बहुत शुक्रगुजार हूँ आप लोगों का और बहुत ही मोटिवेशन मिला है मुझे वीडियो बनाने का अगेन। मैंने ऐसे दो से तीन सोर्स ऑफ़ इनकम बताने वाला हूँ और मैं आपको ये भी बताऊँगा कि ये सारे सोर्स ऑफ़ इनकम मैंने कैसे बिल्ड किए हैं। साथ ही मैं आपको ये भी बताऊँगा कि मेरा इसमें सबसे फेवरेट कौन सा हो। इस वीडियो को टिल द एंड तक देखना, पूरे वीडियो को देखना, आपको बड़े ही क्लियर समझ में आएगा। तो स्टार्ट करता हूँ 2020 से पहले, यानी 2018 के आसपास में। 2018 में मैं एक कंपनी में जॉब कर रहा था, नोएडा की कंपनी में जॉब कर रहा था। उस टाइम पे ना मुझे सब कुछ बढ़िया चल रहा था, कोई प्रॉब्लम नहीं थी, अच्छा खासा सैलरी भी था उस टाइम पे। रैंडमली क्या हुआ, मेरी जॉब चली गई कंपनी बंद होने की वजह से। तो मैंने सोचा नहीं था कि इतने सोर्स ऑफ़ इनकम बनाने चाहिए या फिर सब कुछ स्मूथ चल रहा था, कोई प्रॉब्लम थी नहीं। तो मैंने नए नए बाइक ली थी और साथ में मोबाइल फोन भी था, तो उन मोबाइल फोन का बाइक की ई जा रही थी, साथ में मैं इंडिपेंडेंट अकेला बंदा कमाने वाला नोएडा में। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी कि मुझे रेंट देना है, इलेक्ट्रिसिटी बिल एंड then साथ साथ मुझे ई एम आई भी पे करने हैं। इतनी सारी कॉम्प्लिकेशन आ गई अचानक। फिर मैंने सोचा कि अब मुझे क्या करना चाहिए। तो उस टाइम पे मेरे को ख्याल आया, क्योंकि रैंडमली मैं फेसबुक चला रहा था और मुझे एक वीडियो मिली जो एक किसी फॉरेनर की थी। तो फेसबुक में एक वीडियो देखी जिसमें लिखा था, साफ साफ क्लियर बता रहा था वो बंदा कि आपको मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम बनाने चाहिए, जिससे कि अगर जॉब रहे चाहे ना रहे आपको दिक्कतें ना हुई। उस टाइम पे मेरे को ख्याल आया कि यार क्यों मैं नहीं कर रहा था इतने दिनों से, जब जॉब चली गई तब मैं मुझे ऐसा क्लिक किया कि मुझे ऐसा कुछ करना चाहिए। सो मैंने स्टार्ट किया अगेन 18 के बाद से। सो इससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं क्या करता हूं, मैं कौन से फील्ड से था। बेसिकली मैं एक मोशन ग्राफिक्स आर्टिस्ट हूं, साथ में ग्राफिक डिजाइनिंग का भी काम करता हूं। सो दो मेरे पास कोर फील्ड था, साथ में वीडियो एडिटिंग तो मुझे आता ही आता है, क्योंकि अगर एक मोशन ग्राफिक्स वाला बंदा है उसको वीडियो एडिटिंग भी आती है, ग्राफिक्स। तो इसके बाद से जैसे मेरे नोएडा कंपनी में जॉब लगी, सब कुछ नॉर्मल जैसे था वैसे ही हो गया। लेकिन मेरे दिमाग में कहीं ना कहीं क्लिक कर रहा था कि सोर्स ऑफ इनकम तो डेफिनेटली होना ही चाहिए। सो तभी मैंने प्लान किया कि क्यों ना कुछ ऐसा स्टार्ट किया जाए। तो उस टाइम पे अच्छी सी कंपनी बनाई जॉब करने के साथ साथ, और उसके बाद से उसको बहुत हार्ड वर्क किया। फिर फाइनली क्या हुआ कि कुछ दिनों के बाद ना वो बिजनेस चल नहीं पाया। रीजन था कि टाइम दे नहीं पाया, तो वो बिजनेस फ्लॉप हो गया। उसके बाद से रैंडमली मुझे फिर से दो चार छः महीने बाद मेरे मन में चल रहा था कि मुझे कुछ ना कुछ करना है। 19 में मैंने अक्टूबर के मंथ में मैंने कुछ प्लान किया कि मुझे कुछ और करना चाहिए। तो मेरे किसी एक और फ्रेंड ने सजेस्ट किया कि मुझे एक कैफ़े खोलना चाहिए। उस टाइम पे कैफ़े का कोई आइडिया नहीं था, फूड बिजनेस में जाना है तो कुछ भी पता नहीं था कैसे करना है, क्या करना है। सो मैंने आ, मेरे एक फ्रेंड ने बताया कि आप चलो यहाँ पे देखो। तो मैं वहाँ पे गया, जाके देखा सारी चीज़ें, मुझे अच्छा लगा तो मैंने स्टार्ट किया। 2020 आ गया, आई मीन 20 में ही फिर मंथ में मैंने प्लान किया कि मुझे लोन लेना चाहिए। तो मैंने तीन लाख का लोन लिया। लोन लेने के बाद से आ, मुझे वो बिजनेस तो करना था, क्योंकि मुझे लग गया था कि हाँ इस बिजनेस में प्रॉपर तरीके से सारी चीज़ें हैं जो मुझे चाहिए, ताकि अच्छा सोर्स ऑफ इनकम मेरे को जनरेट करके देगा ये, क्योंकि मेरे पास मेरा छोटा भाई था तो वो हेल्प कर देता। फिर फाइनली ये हुआ कि जैसे ही मैंने 2020 के मार्च में 11-12 मार्च को हमने शॉप ले ली एंड स्टार्ट कर दिया काम करना। उसके बाद क्या हुआ, रैंडमली 19 मार्च को 23 मार्च को लग गया लॉकडाउन। और जो हमने 10-15 दिन लगाए थे दुकानों को बनाने में, हमने वायरिंग करवाई थी, टाइलिंग की थी, वो सारा वेस्ट हो गया।
2020 के अप्रैल में मेरी जॉब चली गई और इसके बाद इतने सारे प्रॉब्लम चल रही है, अब मुझे क्या करना चाहिए कुछ समझ में नहीं आ रहा था, क्योंकि लोन भी था। तो मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, लोन है, लोन के ही पैसे से तब तक मैं यहाँ पे सर्वाइव करूँगा नोएडा में, उसके बाद से फिर धीरे धीरे चीज़ें करना स्टार्ट करूँगा, जॉब देखना स्टार्ट करूँगा। समझ नहीं पा रहा था कि मुझे क्या करना चाहिए। सो अचानक मेरे को मेरे मन में क्लिक किया कि क्यों ना YouTube पे आया जाए। सो मैंने YouTube पे आने के बाद पहले तो मैंने ग्राफिक्स सिखाना स्टार्ट किया, मेरे ग्राफिक्स में कुछ अच्छा खासा रिस्पॉन्स नहीं आया तो मैंने उसको कुछ टाइम के लिए हाइड कर दिया। देन मैंने फोकस किया कि क्यों ना हम ऐसी चीज़ें सिखाएं जिससे कि आपको फ़ायदा मिले। तो मैंने क्या किया, शटरस्टॉक पे ऐसे बहुत सारी क्रिएटिविटी करना स्टार्ट किया, इलस्ट्रेशन सेल करना स्टार्ट किया। ये एक्चुअल में इलस्ट्रेशन सेल करने का काम दो हज़ार अठारह से चल रहा था। मैंने इससे पहले बहुत सारे इलस्ट्रेशन सेल किए थे। मैंने कहा कि क्यों ना मैं और ग्राफिक्स को, जैसे फ्री टाइम में हूँ, ग्राफिक्स को इलस्ट्रेशन बना के सेल करूँ ऑनलाइन, तो इसमें अच्छा खासा इनकम हो रहा था, क्योंकि मेरे फ्रेंड भी बहुत सारे कर रहे थे, मैंने नहीं किया था उससे पहले। सो 18 में मैंने भी स्टार्ट कर दिया था, बट 18 के बाद जब मेरी जॉब चली गई तब मैंने प्लान की क्यों ना मुझे इसमें स्टार्ट करना चाहिए। सो मैंने इसी पे वीडियो बनाना स्टार्ट, एंड यकीन मानो उस वीडियो ने मैंने बहुत सारे इनकम जनरेट करके दिया, क्योंकि उस टाइम पर लॉकडाउन था, मेरी जॉब चली गई थी। उसके बाद से मुझे शटरस्टॉक के थ्रू ही इतने सारे पैसे मिल रहे थे, क्योंकि लॉकडाउन के बाद से ना सारी कंपनियाँ ना ऑनलाइन आ गई बेसिकली। तो सारे क्या वो इमेज के जो इलस्ट्रेशन थे वो सेल होना स्टार्ट हो गए, क्योंकि अभी क्या था कि सा-, सब कुछ ठप हो चुका था, सा-, सारे जितने सारे आईटी कंपनी की थी सबको ऑनलाइन आना था और ऑनलाइन आके सेल करना, ऑनलाइन आके मीटिंग करना, वेबिनार्स करना और इलस्ट्रेशन सेल करने के लिए मोटिवेट करूँ। तो मैंने इस पर ऐसे 10-15 वीडियोस बनाए थे। तब मेरे माइंड में क्लिक किया और साथ में मैं जॉब भी देख रहा था। जॉब देखने के साथ साथ ये सारी चीज़ मेरे माइंड में चल रही थी, काश मैं इससे पहले कुछ किया होता। सो मैंने क्या किया बेसिकली, पहले ट्राई किया कि मुझे पहले जॉब चाहिए, क्योंकि अगर जॉब नहीं रहेगा तो मैं ज़्यादा दिन तक सर्वाइव नहीं करूँ, क्योंकि YouTube से इतना बड़ा इनकम तो मुझे आता नहीं स्टार्टिंग में, मुझे उसके लिए टाइम लगता। उस टाइम पे 400 घंटे वॉच टाइम और 1000 सब्सक्राइबर चाहिए थे। सो ये इतने जल्दी पॉसिबल नहीं था। अचानक मैंने पहले जॉब देखने स्टार्ट की कि मैं पहले स्टेबल हो जाऊं उसके बाद देखूंगा। मैंने बहुत सारे कंपनी में लगातार इंटरव्यू देता रहा, 2 कंपनी में दिया, 3 कंपनी में दिया, वर्क फ्रॉम होम के लिए भी इंटरव्यू दिया। उस टाइम पे सारे कंपनी वर्क फ्रॉम दे चुकी थी। सो मैं प्लान कर रहा था कहीं ना कहीं मुझे जॉब लग जाए। सो मैंने को एक कंपनी ने जॉब दिया जो दिल्ली बेस्ड कंपनी थी। तो मैंने क्या किया, वहाँ पे ज्वाइन किया। उससे पहले मैंने कम से कम 15 से 20 वीडियो बना चुका था और उसके रिस्पॉन्स उतने अच्छे नहीं थे। ये तो रिस्पॉन्स बाद में आना स्टार्ट हुआ जब मेरे वीडियोस को धीरे धीरे सर्चेस में आना स्टार्ट हुआ। तब मुझे लगा कि यार ठीक है, चीज़ें सब कुछ नॉर्मल चल रहा है। तो अचानक मेरी वीडियोस को रैंक होने स्टार्ट हो गए। मुझे लगा कि मुझे दोबारा करना चाहिए। फिर मैंने दोबारा अक्टूबर मंथ, 20 के अक्टूबर में स्टार्ट किया और एक आध दो वीडियो डालती। उसके बाद से फिर इतना बिजी हो गया इन चीज़ों में कि मुझे फिर टाइम ही नहीं मिला YouTube पे आने के लिए, क्योंकि जॉब करना था अल्टीमेटली। और ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ जॉब कर रहा था, क्योंकि मेरे माइंड में एक चीज़ और क्लिक कर रहा था कि किसी ने मुझे सजेस्ट किया कि सोर्स ऑफ इनकम और भी होने चाहिए, एसेट्स बिल्ड करना चाहिए। सो मेरे माइंड में कहीं ना कहीं वो चल रहा था। तो मैंने कहा कि ठीक है, YouTube पे तो मैं कभी भी कर लूँगा, ये प्लान था मेरा कि YouTube पे कभी भी कर लूँगा, लेकिन अभी जो मेरा सोर्स ऑफ इनकम वो बनाना चाहिए। सो मैंने जैसे ही पैसे कमाना स्टार्ट किया, तो मैंने अपने पैसों को सेव करना स्टार्ट किया। अब बहुत अच्छा खासा अमाउंट मैंने सेव करने के बाद सो मुझे आइडिया मिल गया था कि फूड में करना है और इसमें अच्छा खासा स्कोप है, क्योंकि लॉकडाउन के बाद अक्टूबर नवंबर में लॉकडाउन खुल गया था, उसके बाद से फिर क्या हुआ बेसिकली धीरे धीरे सब कुछ नॉर्मल होना स्टार्ट हुआ। सो फिर से दोबारा हमने एक ऐसे फ्रेंचाइजी को पैसे दिए, फ्रेंचाइजी मिल गई हमें, एंड then हमने एक नोएडा में स्पेस लेके हमने डाल दिया। उसके बाद से वो कम से कम छः महीने तक परफॉर्म नहीं किया। मुझे लगा कि मैं तो बहुत प्रॉब्लम होने वाला हूँ, क्योंकि जो पैसे सेव किए थे वो भी चले जाएंगे मेरे। फिर मेरे को दिमाग में आइडिया आया कि जो मैं घर से बैठ के काम कर रहा हूँ, ये बात है 2021 के जैन फेब। फिर हमने प्लान किया कि हम जो घर बैठ के काम करते हैं क्यों ना इस टाइम को यूटिलाइज किया जाए, क्योंकि जो काम हम बैठ के कर सकते हैं घर में वही काम वहाँ पे बैठ के करना है, उसी के साथ साथ बच्चों को ट्रेनिंग भी देना। सो, मैंने क्या किया 2020 के बाद यानी 2021 के स्टार्टिंग में जनवरी में प्लान किया और हमने एक डाली इंस्टीट्यूट। सो हमने क्या किया, बच्चों को ट्रेन करना स्टार्ट किया और काफ़ी हार्डवर्क किया। फिर बच्चों ने एडमिशन्स लेना स्टार्ट किया, तो मेरे पास पहला सोर्स ऑफ इनकम यहाँ से जनरेट करना स्टार्ट हुआ। पहला तो मेरा शटर स्टॉक से पैसे आ रहे थे, दूसरा मेरा सोर्स ऑफ इनकम यहाँ से स्टार्ट हुआ। तो मैं यहाँ पे बेसिकली सिखा रहा था ग्राफिक एंड मोशन ग्राफिक्स, ये दो चीज़ें मेरे अंदर में थी जो मैं सिखा रहा था। फिर मेरी जो एक मन में था कि यार वो फूड वाली बिजनेस जो कहीं ना कहीं स्किप हो रही थी, क्योंकि एक साल तक 2021 का पूरा साल मैंने पढ़ाने में निकाल दिया एंड जॉब करने में निकाल दिया। यानी फेब में मैंने प्लान किया कि मैं वो कैफ़े डालना ही है मुझे। सो मैंने क्या किया, फिर से वो कैफ़े अगेन मैंने डाली, सेटअप डाली, ऑनलाइन क्लाउड किचन डाला मैंने। एंड क्लाउड किचन डालने के बाद से उस बिजनेस को फिर से मैंने स्टार्ट करने की कोशिश की। इंस्टीट्यूट से भी अर्निंग आ रही थी और मैंने उस दोनों को पैसा मिला के मैंने यहाँ पे कैफ़े में डाल दिया। मैंने कैफ़े स्टार्ट की अप्रैल से लेके तेईस के अप्रैल तक का मैंने अच्छा खासा उस बिजनेस को ग्रो किया, अच्छा खासा पैसा भी कमाया मैंने। इसके बाद से मेरे अंदर प्लान किया कि क्यों ना एक और ब्रांच डाला जाए मेरे कैफ़े का। सो मैंने क्या किया, एक और ब्रांच डाला अपने कैफ़े का 2023 के अगस्त मंथ में। प्लान तो था मुझे स्टार्ट करने का, बट अनफॉर्चुनेटली किसी कारण मैंने कर नहीं पाया। तो फिर मैंने क्या किया, उसको शिफ्ट कर दिया अगस्त में। फिर हमने 14 अगस्त को फिर से उसके दूसरे शॉप की इनॉग्रेशन की एंड then इसके बाद से मेरे सारे प्रॉब्लम जो है धीरे धीरे सॉल्व होती गई। मैंने फुल टाइम अपने इंस्टीट्यूट पे देना स्टार्ट कर दिया। इससे पीछे बहुत सारे ऐसे कहानियाँ छोटी छोटी है, आपको बताता चलूँगा, आगे आने वाले वीडियोस मिलेंगे आपको। सो, पहले तो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं कि ठीक है, इतने सारी चीज़ें हो रही है, अच्छे से हो रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद से मेरा आगे के goals क्या हैं आपको ये बताऊँगा मैं। तो मेरा गोल बेसिकली ये है कि आने वाले टाइम में मैं और भी कैफ़ेज़ को ग्रो करूँगा और मेरे जो इंस्टीट्यूट है उसके फ्रेंचाइजी को ग्रो करूंगा। तो यहाँ पे अभी फिलहाल के लिए मैंने दो तीन कोर्सेज और ऐड कर दिए, जैसे कि शॉर्ट्स को कैसे एडिट करके एंड then uh, कैसे उसको सेल करते हैं, दूसरा वेबिनार्स को कैसे एडिट करते हैं। तो मेरा main focus basically shorts and webinars को आगे ग्रो करना है। तो मेरा दो चीज़ें हो गई, एक तो मेरे कैफ़े को ग्रो करना, दूसरा मेरे शॉर्ट एंड वेबिनार्स के चीज़ों को ग्रो करना। इंस्टीट्यूट तो मेरा है ही। तो दो तीन चार ऐसे सोर्स ऑफ इनकम मैंने जनरेट किए जिससे कि मेरे को बहुत सारे प्रॉफिट हुए। और आगे आने वाले टाइम में आपको बहुत सारे ऐसे वीडियोस मिलने वाले इसी से टॉपिक से रिलेटेड, जो मैं आपको आने वाले टाइम में एक्सप्लेन करता रहूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।